6 दिसंबर 1992 को अयोध्या में बाबरी मस्जिद के विवादित ढांचे को कार सेवकों ने ढाया था, जिसके बाद से देश भर में 6 दिसंबर को शौर्य दिवस मनाया जाता है। वहीं सिवनी मालवा में 6 दिसंबर शौर्य दिवस को देखते हुए पुलिस सक्रिय दिखाई दे रही है। सिवनी मालवा एवं उपनगरी बानापुरा में अलग अलग जगह चौक चौराहों पर पुलिस बल तैनात किया गया है। वहीं मस्जिद मोहल्ले में भी पुलिस बल तैनात किया गया है। 6 दिसंबर के मद्देनजर सिवनी मालवा में शांति व्यवस्था के लिए पुलिस तैनात की गई है। वहीं प्रशासन के द्वारा कोई भी बिना प्रशासनिक अनुमति के कोई कार्यक्रम आयोजित नहीं किया जा सकेगा। वहीं बिना अनुमति के धरना प्रदर्शन जुलूस पर रोक लगा दी गई है। थाना प्रभारी जितेंद्र यादव ने बताया कि नगर में संवेदनशील इलाकों में 5 दिसंबर की रात्रि से ही सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस बल तैनात कर दिया गया था, जिससे कि नगर में कोई भी असामाजिक तत्व सक्रिय न रहे। आपको बता दें कि 30 साल पहले 6 दिसंबर 1992 को अयोध्या में बाबरी मस्जिद का विवादित ढांचा कार सेवकों के द्वारा ढाया गया था। तभी से हर साल 6 दिसंबर को कोई शौर्य दिवस तो कोई काला दिवस के रूप में मनाता है। सिवनी मालवा क्षेत्र संवेदनशील क्षेत्र में आता है, इसलिए यहाँ 6 दिसंबर को देखते हुए हर वर्ष सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस बल तैनात किया जाता है, जिससे कि नगर में शांति व्यवस्था बनाई जा सके।
किस प्रकार की पुलिस की व्यवस्थाएं हैं?
आज शौर्य दिवस है, उसके तत्वाधान में शहर में कानून व्यवस्था ड्यूटी है, जगह जगह पॉइंट लगाकर नजर रखी जा रही है।